हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पीएस क्लासेस पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम वर्गमूल यानी अंडर root ko solve karna सीखेंगे, जिसमें हम सीखेंगे कि वर्गमूल को जोड़ा कैसे जाता है, वर्गमूल को घटाया कैसे जाता है, वर्गमूल की गुणा कैसे की जाती है और वर्गमूल की भाग कैसे की जाती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों। पहले हम पढ़ते हैं वर्गमूल को जोड़ने का क्या तरीका होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, हमारे पास एक सवाल है, वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल तीन, यानी हमको वर्गमूल तीन और वर्गमूल तीन को जोड़ करके दिखाना है कितना इसका आंसर आएगा। जोड़ने का क्या तरीका होता है, देखिए दोस्तों आप लोगों को बता दूं, ये जो वर्गमूल होता है ना, इसके आगे बच्चों वन होता है, ये वन बच्चों क्या रहता है, साइलेंट रहता है, यानी ये आपको सिंपली बच्चों आपको ऐसे देखने को मिल सकता है, वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल तीन। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? तो यहाँ पे क्या रहता है बच्चों, वन रहता है, ठीक है। वन बच्चों ये गुणांक जो होता है ना, इसको लिखा नहीं जाता है। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? बच्चों जब इसको हम जोड़ेंगे तो जोड़ने का तरीका ये होता है बच्चों, ये जो वन है ना, एक वन ही है बच्चों, एक वन ही है, दो बीच में देखो प्लस का साइन चल रहा है, ठीक है। तो ये एक और एक बच्चों कितना हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, ठीक है। और ये जो root है ना, ये वर्गमूल तीन है, इसको बच्चों एक ही बार लिखा जाएगा, बस इसका यही आंसर हो जाएगा। क्लियर आप लोग को मेरी बात? यानी root के आगे जो नंबर है बच्चों इसी को हम ऐड करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक root तीन और एक root तीन इसमें कुछ कर बैठो, इसके आगे आपको ध्यान लगाना है कि आगे क्या, आगे कुछ नहीं लिखा है तो इसके आगे बच्चों क्या होता है, वन वन होता है, बस इसी को जोड़ना होता है। तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा बच्चों, टू हो जाएगा, और आपका जो root तीन है बच्चों एक ही बार आपको बच्चों ऐसे लिख दिया जाएगा। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? तो बच्चों ये वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल तीन का ये आंसर हो जाएगा जब इसको जोड़ेंगे तो आप, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों हम बात करते हैं, देखिए नेक्स्ट हमारे पास दूसरा दूसरा सवाल देखिए, दो वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल तीन, समझ में आ रहा है आप लोग को मेरी बात, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे जोड़ेंगे, देखिए अब यहाँ पे देखो root तीन का आगे बच्चों दो लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, तो जहाँ कुछ नहीं हुआ बच्चों यहाँ क्या होता है बच्चों वन होता है, तो दो और एक कितना हो जाएगा बच्चों, ये तीन हो जाएगा। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? और root तीन root तीन तो आपको बच्चों तीन एक, एक root तीन एक बार लिखा जाएगा। क्लियर है? तो देखो मैंने क्या बताया कि ये root दो, ये दो और एक जुड़ जाएगा तीन हो जाएगा, और root तीन बच्चों आपका सिंपली ऐसे लिख दिया जाएगा, तो ये बच्चों इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? आगे समझाता हूँ, देखिए तीसरा सवाल क्या है, देखो तीन root पाँच प्लस चार root पाँच, क्लियर है आप लोग को मेरी बात? अब देखो root के आगे ये तीन है और ये कितना है, चार है, तो इसको जोड़ोगे तो तीन और चार सात हो जाएगा, और root बच्चों ये root फाइव बच्चे एक ही बार लिखा जाएगा, बस ये इसका जोड़ हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। अगला आपको समझाता हूँ, देखिए root सात प्लस दो root सात, देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वन है बच्चों, ठीक है। तो वन और टू कितना हो जाएगा बच्चों, ये थ्री हो जाएगा, और ये root सेवन बच्चों एक ही बार लिखा जाएगा, और ये इसका बच्चों ये आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ बच्चों ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखिए हम root का घटाव समझते हैं, root का घटाव समझते हैं, ठीक है। अब देखिए root दो माइनस root दो, क्लियर है आप लोग मेरी बात, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, वन होता है, और यहाँ पे बच्चों क्या होता है वन होता है, मैं आपको बता रहा था। तो वन में से वन घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, और जीरो की गुणा root दो से होगी तो बच्चों क्या हो जाएगा, ये केवल जीरो आंसर हो जाएगा। यानी root दो से जब root दो घटाएंगे तो कितना आएगा, जीरो आंसर आएगा। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? चलिए दूसरा आपको समझाता हूँ, देखिए तीन root दो माइनस दो root दो, ठीक है। तो तरीका क्या है देखिए, इसके आय का root का नंबर तीन है, इसके root का आय का नंबर दो है, तो तीन में से जब दो को घटाएंगे तो एक बचेगा, क्लियर है। ये बचा बच्चों एक, क्लियर। अब root दो आपको बच्चों सेम ऐसे लिख दिया जाएगा, ये ऐसे करके लिख दिया जाएगा। अब ये वन आपको लिखने की जरूरत नहीं होती है क्योंकि वन तो बच्चों हर जगह गुणांक में रहता ही है, ठीक है। तो ये केवल सिंपली बच्चों आपका root दो इसका ये फाइनली आंसर हो जाएगा। यानी तीन root दो, root दो से जब दो root दो घटाएंगे तो कितना आएगा बच्चों आपका root दो आ जाएगा, ठीक है। देखिए अगला सवाल समझते हैं। अगला सवाल है आठ root पाँच माइनस के root पाँच। देखिए यहाँ पे एक है बच्चों ये, ठीक है। तो आठ में से एक घटाएंगे तो बच्चों सात बचेगा, ठीक। और ये जो root पाँच दो वाले को है ये सिंपल बच्चों एक ही वाले लिख जाएगा, तो इसका बच्चों फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे इसी तरीके देखिए चार में से आप दो घटाएंगे तो दो बचेगा और root तीन बच्चों आपका सिंपली बच्चों आपको ऐसे लिख दिया जाएगा। तो चार root तीन से जब दो root तीन घटाओगे तो बच्चों आपका दो root तीन बचेगा, ये इसका फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए अब बच्चों हम root की गुणा समझते हैं। root की गुणा देखिए, root की गुणा देखिए root दो इंटू root दो, जैसे अगर कहूँ तो root दो की जब root दो से गुणा करते हैं यानी सेम नंबर होता है root में तो केवल वर्गमूल हट जाता है, केवल दो आ जाता है। लेकिन ये आता कैसा था कि वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए जब root दो की root दो से आप गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा बच्चों root के अंदर चार हो जाएगा, कितना हो जाएगा दो दूनी चार हो जाएगा। और बस हम जो जानते हैं बच्चों कि जो चार है ना ये दो का वर्ग है, ठीक है, यानी चार का वर्गमूल बच्चों दो हो जाएगा, तो सिंपली बच्चों आंसर आपका ये आ जाएगा। तो जब भी root दो की आपको root दो से मल्टीप्लाई करनी पड़े तो सिंपली आपको क्या लिखना होगा बच्चों, केवल दो ही लिखना होगा, यानी root के अंदर का ही नंबर आ जाएगा, बस root को हटा देंगे। क्लियर है आप लोग को मेरी बात? अच्छा अगला देखिए आपको समझाता हूँ। देखिए इसमें क्या देखिए यहाँ पर तीन है और यहाँ पर दो है, तो तीन दूनी बच्चों क्या हो जाएगा छः हो जाएगा। अब root पाँच की गुणा root पाँच से करोगे तो जैसे मैं आपको बताया root दो की गुणा root दो से कितनी आती है दो आती है। इसी प्रकार बच्चों root पाँच की root पाँच से गुणा कितनी आएगी बच्चों पाँच आ जाएगी, ठीक है। और ये पाँच अंक तीन बच्चों तीस हो जाएगा, तो इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। क्लियर आप लोगों को मेरी बात? चलिए अगला आपको समझाता हूँ। देखिए यहाँ पे कितना दो और यहाँ पे कुछ बच्चों वन है, ठीक है, दो ही कन बच्चे दो हो जाएगा। root पाँच को root पाँच से गुणा तो पाँच आ जाएगा, तो बच्चों root आपका केवल दो गुणा पाँच हो जाएगा और ये दो पंजे बच्चों कितना हो जाएगा ये दस हो जाएगा। क्लियर है आप लोगों को मेरी बात? तो ये इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। जैसे देखिए अब ये root तीन है बच्चों, ये root दो है, अब ये root के अंदर तीन है, ये दो दोनों अलग अलग नंबर हैं, ठीक है। तो ऐसे केस में करते बच्चों root ऐसे लगा रहने को दो तीन बच्चों छः हो जाएगा, तो इसका बच्चों फाइनली आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार तो बच्चों root की गुणा की जाती है, ठीक है। अब देखिए मैं आपको root की भाग करना सिखाता हूँ कि root की भाग कैसे की जाती है। देखिए सवाल समझिए, root पाँच भाग root पाँच, ठीक है। इसको बच्चों ऐसे लिख सकते हैं root पाँच डिवाइड root पाँच। क्लियर है आप लोगों को बात? तो root पाँच से देखो root पाँच बच्चों सिंपली कट जाएगा, तो कितना आ जाएगा बच्चों ये वन आंसर आ जाएगा और इसका फाइनल आंसर बच्चों यही हो जाएगा, ठीक है। अगला आपको समझाता हूँ। देखिए तीन root दो, तो ऐसे लिखेंगे तीन root दो और ये जो भाग का root दो है बच्चों आपको बपमा में root दो है ये आ जाएगा, ठीक है। root दो से root दो बच्चों कैंसिल हो जाएगा, तो कितना आएगा बच्चों तीन आंसर जाएगा, यही बच्चों इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। अगला आप समझ लीजिए, देखिए अगला क्या देखिए चार root तीन भाग दो root तीन, तो कैसे लिखेंगे देखिए चार root तीन को पहले लिख लीजिए, चार root तीन बटे में लिखो दो root तीन, दो root तीन, ठीक है। root तीन से तीन बच्चों कट जाएगा और दो दूनी बच्चों चार हो जाएगा, तो फाइनली आंसर इसका कितना आएगा बच्चों दो आ जाएगा। क्लियर है आप लोगों को मेरी बात? उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्या देखिए दस रूट पाँच भाग तीन रूट पाँच कैसे करेंगे देखिए, दस रूट पाँच को आप पहले लिख लीजिए, ठीक है, और जब भाग में होता है तो बच्चों ये बाद वाला नंबर इसके नीचे आ जाता है, तीन रूट पाँच हो जाएगा। क्लियर आप लोगों को मेरी बात? तो रूट पाँच से बच्चों रूट पाँच यहाँ कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए तीन से दस तो कट नहीं पाएगा, तो ये बच्चों दस बटे तीन इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ बच्चों ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बच्चों आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने जाना कि कैसे हम रूट की भाग करते हैं, कैसे हम रूट की गुणा करते हैं, कैसे हम रूट को आपस में बच्चों घटाते हैं और कैसे बच्चों आपस में हम रूट को जोड़ते हैं। उम्मीद करता हूँ बच्चों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो बच्चों अपनी मेहनत का आप लोगों से इतना से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।